आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक instant whitening and glowing pack. इसके लिए हमें चाहिए 50 ग्राम गुलाब की सूखी पंखुड़ी 100 ग्राम बादाम 100 ग्राम Chironji 5 ग्राम भीमसेन कपूर या White camphor और 100 ग्राम Red lentil. इन सभी सामग्री को मिक्सर ग्राइंडर में डालकर एक फाइन पाउडर तैयार करें। आप इस पाउडर को बनाकर एक एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं, ये एक महीने आराम से जाता है। मैंने एक चम्मच पाउडर लिया, उसमें एक टीस्पून Milk powder मिलाया है क्योंकि मेरे पास कच्चा दूध नहीं है। अगर आपके पास कच्चा दूध है तो आप कच्चा दूध का इस्तेमाल करें और गुलाब जल की तब आपको ज़रूरत नहीं है। मेरे पास चूँकि कच्चा दूध नहीं है इसलिए मैंने गुलाब जल की सहायता से इसे पेस्ट बनाया। इस पेस्ट को आप 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद अपने चेहरे पर मोटा लेयर इसका लगा के 40 से 45 मिनट छोड़ दीजिए। उसके बाद कच्चे दूध से इसे उतार के ठंडे पानी से चेहरा धो लीजिए। अगर आप इसमें हाफ टी स्पून मलाई डाल करके इसी पेस्ट में एक अच्छा सा पेस्ट बनाकर हाथ पैर में लगा लेंगे और इसे हल्का ड्राई होने पर रगड़ करके हल्के हाथों से साफ़ कर देंगे तो आप देखेंगे आपकी जो हाथ हैं, आपके हाथ वो कितने सुंदर और चमकदार बन जाएंगे। इसे सप्ताह में एक दिन छोड़कर एक दिन यूज़ करें। फेस पैक को उतारने के बाद एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें।